के बारे में दो बहुत मशहूर चीज़ें हैं। एक तो सर्वविदित और आजकल यूट्यूब की दुनिया में और टेलीविज़न की दुनिया में जो है वो रावण द्वारा रचित, महापराक्रमी रावण द्वारा रचित शिव तांडव श्रोतम। शिव तांडव श्रोतम त्रेता युग में जब रावण इस धरती पे था, उसने भगवान शिव को एक बार कैलाश समेत उठाने की कोशिश की और उस समय भगवान शिव ने उसका अभिमान तोड़ने के लिए कैलाश पे जोर रखा एक अपने पैर की उंगली का, तो रावण नीचे धंसने लगा और भगवान शिव को खुश करने के लिए उसने उस समय शिव तांडव श्रोतम की स्थापना की।
हाँ।
उसके अंश अभी भी हैं, अगर आप तिब्बत जाइए तो वहाँ पे भी पाताल सरोवर है, वो वही जगह है जहाँ पे रावण ने शिव को कैलाश पर्वत को उठा उठाने की कोशिश की। रावण रचित शिव तांडव श्रोतम, अगर आपको मैं एक उसकी लाइन कह के बताता हूँ तो आप उसका भाव समझेंगे कि किस भाव में उसने कहा है। उसका पहला श्लोक है कि जटाटवी गलत जला प्रवाह पावित स्थले गले वलंब लंबिताम भुजंग तुंग मालिकम डमड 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 नादवर्मयम चकार चंद तांडवम तनोतुना शिवा शिवम। तो जब आप ऐसी पंद्रह श्लोकों की उसने रचना की है, ये शिव तांडव स्रोत है जिसको रावण द्वारा रचित, बहुत से लोगों को नहीं पता, बट जिनको पता है उनकी जानकारी और बढ़ाने के लिए जिनको नहीं पता, उसका पूरा नोशन है, आपको पता लगेगा कि कोई व्यक्ति बहुत क्रोधित है और क्रोध में ये उपासना है।
हम्म। हम्म।
पूरा शिव तांडव स्रोत इस तरह से उसमें पंद्रह श्लोक है।
हम्म हम्म।
उसके बाद बाबा तुलसीदास जी ने, और मैं जब कभी भी रामचरितमानस की बात करता हूँ तो सबको यही बताता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान को जोड़ने वाला है स्वामी तुलसीदास जी। संवत 1680 में उनकी डेथ हुई और उनकी डेथ के बारे में लिखा है कि संवत 1680 अस्सी गंग के तीर श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी तजो शरीर। तो 1680 में उनकी मृत्यु हो गई और 1633 में उन्होंने रामचरितमानस की रचना की। अकबर का शासनकाल था, बहुत से लोगों को पता नहीं है।
हाँ।
तो 1600 से आज हम 21वीं शताब्दी में आए, 500 वर्ष ही हुए।
हम्म।
मगर ये जो रचना है रामचरितमानस की, ये अपने आप में एक ऐसी कालजयी रचना है जो हमारी आपकी पुश्तें दर पुश्तें चलती जाएंगी और ये कभी ख़त्म नहीं होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो रामायण के अंत में उत्तरकांड है, सातवां कांड उत्तरकांड है, और उस उत्तरकांड में तुलसीदास जी ने एक भावार्थ लिखा है और एक डायलॉग है जो गरुड़, जो भगवान विष्णु के वाहन है। तो भगवान विष्णु ने जब भगवान राम का अवतार लिया तो उस अवतार लेने में जब उनको ब्रह्मपाश में एक बार बांध लिया जाता है युद्ध में, तो भगवान राम गरुड़ जी को बुलाते हैं और गरुड़ जाते हैं और उनकी पाश को काटते हैं। तो जब गरुड़ भगवान राम की वो ब्रह्मपाश को काट रहे होते तो उनको पाश, नागपाश, वो ब्रह्मास्त्र होता है, तो नागपाश में उनको बांध देता है रावण।
पाश पाश का ओके। हाँ।
तो उससे उनको छुटकारा दिलाने के लिए गरुड़, बट वो ईश्वर की लीला है, वो अपने उस रूप में, मगर गरुड़ को मोह उत्पन्न हो जाता है और वो स्वयं चूँकि भगवान के वाहन है और तो उनको भगवान रामचंद्र जी बोलते हैं कि तुम काकभूषुंडी जी के पास जाओ।
हम्म।
और जिनको काकभूषुंडी का पता नहीं, काकभूषुंडी एक कौवे का रूप है, मगर काकभूषुंडी इस पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा वैराग्य का ज्ञान का प्रतीक है। तो उनको उस मोह से छुड़ाने के लिए भगवान राम उनको गरुड़ जी, गरुड़ जी को भेजते हैं काकभूषुंडी के पास। और ये उत्तरकांड में बहुत लंबा पूरा वर्णन है, जिसमें पूरा कलयुग के बारे में उन्होंने बताया है, सारा वर्णन किया है कि किस तरह से हमको अपने जीवन में भक्ति को स्थान देना चाहिए।
हम्म।
और काकभूषुंडी ज्ञान और वैराग्य के साथ साथ भक्ति की बहुत बड़ी अपने आप में अनूठी मिसाल है।
हम्म। हम्म।
तो काकभूष वर्णन ये है कि काकभूषुंडी गरुड़ जी को समझा रहे हैं कि क्या होता है। तो उनसे एक सवाल गरुड़ जी करते हैं कि आपने ये कौवे का रूप क्यों लिया, अगर आप ईश्वर के इतने आराधना में हैं।
हम्म।
तो उस कहानी को काकभूषुंडी बता रहे हैं और कई जन्मों की ये गाथा है, तो उतनी गाथा में तो हम नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
आ, तो वो उनकी बात कर रहे हैं। तो काकभूषुंडी के इस कौवे वाले जन्म से ठीक पहले के जन्म में वो एक निम्न योनि में हुए और उनके गुरु थे एक ब्राह्मण, और वो उनके निम्न और उच्च जाति का था नहीं, उस समय ज्ञान मुख्य बात थी। तो उनको वो बहुत चाहते हैं और बहुत उनको सम्मान से सारी अपनी शिक्षा दीक्षा देते हैं। बट काकभूषुंडी जी को कुछ अपने गुरु से वैर सा था और वो ज्ञान तो ले लेते थे मगर अपने गुरु का आदर नहीं करते थे।
हम्म।
तो वहाँ पे काकभूषुंडी गरुड़ जी को ये कथा बता रहे हैं और वो बोलते हैं कि एक बार शिव मंदिर जपत रहूं शिव नाम, और गुरु आवे और नहीं दिया कुछ ध्यान। तो उस बात से उस उस रचना में वो अपने गुरु का एक तरह से अपमान कर देते हैं और वो शिव के मंदिर में शिव जी को जप रहे हैं। तो शिव जी इस बात पे बड़े नाराज़ होते हैं, बहुत क्रोधित होते हैं और वो श्राप देते हैं और श्राप देते हैं काकभूषुंडी को कि तुम्हारी ऐसा हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
बहुत उनको कई जन्मों तक का श्राप दे देते हैं।
हाँ।
तो उनके जो गुरु होते हैं, जो वो ब्राह्मण होते हैं, वो भगवान शिव के चरणों में गिर पड़ते हैं, उनकी आराधना करते हैं और तब ये Rudrashtakam लिखा जाता है।
हाँ।
ये इसकी पृष्ठभूमि है, ये इसकी बैकग्राउंड है Rudrashtakam के।
हम्म। हम्म। जी।
और उसके बाद भगवान शिव वापस प्रकट होते हैं उनके Rudrashtakam सुनने के बाद, और फिर से उनको वरदान देते हैं और काकभूषण जी को इस जीवन में वापस आने का संजोग मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इस श्लोक की पृष्ठभूमि।
हम्म।